Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं लेके आई हूँ kharvas की रेसिपी। जी ये kharvas है, बहुत ही अच्छा मिलता है, बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत महँगा मिलता है बाहर। इसका मुझे kharvas का दूध मिला था। ये हम लोग को जो कटल लेते हैं दूध, वहाँ पे हम लोग को ऐसा kharvas का दूध, पहला जो दूध होता है ना, जो गाय का बछड़ा पैदा होने का पहला जो दूध रहता है ना, जो पौष्टिक वाला, वो मिलता है। तो वहाँ पे मैं जाके मेरे हस्बैंड ने दो लीटर दूध लेके आए। तो मैं बोली क्यों ना आप लोग से भी शेयर किया जाए kharvas की रेसिपी। इसका पाउडर फॉर्म भी आता है kharvas का, उसको मैं अलग एक बार मैं बना के दिखाऊंगी आपको। हर साउथ इंडियन स्टोर में मिल जाएगा आप लोग को, उसका रेसिपी अलग से बताऊंगी, कमेंट्स तो कीजिए। ये दो लीटर दूध ले ली हूँ मैं, इसके अंदर डालूंगी मैं। इसके अंदर पानी वानी कुछ नहीं मिलाना है, ऐसा जैसा है वैसा ही लेना है। ये आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा, मतलब दो चार चम्मच ज़्यादा शक्कर ले रही हूँ। मीठा आप अपने अनुसार सेट कीजिए, लेकिन मैं मीठा थोड़ा कम ही डालती हूँ क्योंकि हम मीठा कम खाते हैं, कम ही डालती हूँ। ये दो तीन इलायची अच्छे से कूट के मैंने डाल दी है। अगर आपके पास इलायची पाउडर है तो आप उसको आधा चम्मच डाल सकते हैं। डाल के इसे अच्छे से मिक्स करना है, पूरा शक्कर इसमें घुल जाए जिससे। ये बहुत ही पौष्टिक दूध होता है और बहुत ही टेस्टी रहता है। और है ना, यहाँ तो मैं तो कहीं नहीं देखी हूँ, बना हुआ मिलता है होगा मुंबई में। रात को आइसक्रीम जैसे इसको ठेले में लेके आते रहते हैं। इतना छोटा सा पीस देता है, twenty five, thirty rupees, forty rupees, ऐसे बहुत ही छोटा पीस देते हैं, लेकिन इतना टेस्ट लगता है। यहाँ पे तो ऐसे दूध मिल जाता है। अगर आपके पास भी नियर्स में कटल होगा, जो दूध जो बेचते हैं उनके पास बोलोगे तो आपको ला के देंगे ज़रूर। देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर लिया मैंने, शक्कर घुल जाने जैसे। फिर बता रही, पानी बिल्कुल ना मिलाइएगा, है ना। फिर इसके बाद चलते प्रोसीजर के पास। देखिए ये है बहुत बड़ा, ये मैंने पतीला लिया है। जी हाँ, पतीले में कोई भी एक स्टैंड रख लीजिए, उसको डूबने उतना पानी डाल लीजिए और उसको अच्छे से बॉईल कर लीजिए। जी हाँ, ये स्टीम में पकता है। बहुत सारे जिनको पता नहीं होता, डायरेक्ट पतीला रख देते हैं गैस के ऊपर, फिर मिक्स करते करते वो पानी का पानी और पनीर का पनीर हो जाता है। ऐसा नहीं करना, इस तरह से बनाना है। देखिए देखिए अच्छे से उबल गया है। ये दूसरा दिन का दूध है। अगर पहले दिन का दूध होता है ना, वो एकदम पीला टाइप दिखता है। ये जर्सी बोलते हैं ना, मतलब बेस जर्सी भैंस का कोई बोलते हैं, वो ऐसा दूध है, वो अच्छा वाला। मैंने पहले उबाल के रख दिया था पहले, फिर ठंडा हो गया, नॉर्मल हो गया, फिर मैंने फिर से गैस चला लिया है। अच्छे से खोलते हुए पानी में इसको रखना है। ये पंद्रह से बीस से मिनट तक अच्छे से पक जाएगा। जितना गाढ़ा दूध होगा उतना जल्दी पकेगा, है ना। इसको संभाल के रखिएगा, गर्म है पतीला। इसको रख देने के बाद आप चाहे तो गुड़ के साथ भी बना सकते हैं। अगर आपको देखना है तो ज़रूर कमेंट्स कीजिएगा, है ना। फिर इसको अच्छे से ढक्कन लगा दीजिए ताकि जो भाप है ना, स्टीम बाहर नहीं जा पाए। इस पर कोई वजनदार चीज़ भी आप रख सकते हो। इसको मैं चेक करती हूँ पंद्रह मिनट बाद, आराम से चेक कीजिए। देखो कितना गर्म है, ओहो ओहो, हाँ देखिए ये पूरा पक गया है, लेकिन बीच में थोड़ा सा कसर बचा हुआ है। देखिए आपको हाथ में नहीं लगना चाहिए। ये बीच में पानी जैसे दिख रहा है, जैसे हिला के देखिए ऐसे ऐसे पतीले को देखो हिल रहा है, मतलब पूरा पानी है। देखिए इसके अंदर पानी मतलब थोड़ा पतला है, थोड़ा और कसर है, तो इसको आप और पाँच से दस से दस मिनट तक और रख लीजिएगा, है ना। रख के फिर से स्टीम कर लेते हैं हम लोग। आपको अगर मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। कैसा बना आपसे भी ये kharvas की रेसिपी। हमारे घर में तो सबका फेवरेट है जी, स्वीट से ज़्यादा यही बहुत पसंद करते हैं। बस इसको ढक दे और 10 से 15 मिनट और पका ले। गैस का फ्लेम एकदम लो कर दीजिएगा, अच्छे से लो फ्लेम पे इसको अच्छे से पकने देना, फिर पकने के बाद निकाल देना है। जी पकते समय वो निकालने वाला वीडियो स्किप हो गया मुझसे। फिर निकाल के पूरा ठंडा कर लिया मैंने, बस अच्छे से पक गया। देखिए कितना मस्त पक गया। इसको निकाल के ठंडा कर लेना, फ्रिज में नहीं, बाहर ठंडा कर लीजिए। देखिए कैसे छूट रहा है, पतीले से छूट रहा है, मतलब पूरा ठंडा हो जाए फिर पतीले से छूटना चाहिए ऐसे। देखिए अभी क्या मुझे दिखाना था करके पूरा ठंडा होने के बाद मैं बाहर रखी, नहीं तो फ्रिज में रख देती हूँ। फ्रिज में तो ये तो रहता है जी एक हफ़्ता बराबर, हाँ उसके बाद नहीं रहेगा, है ना। इसको बस काट के दिखाती हूँ, देखिए क्या स्मूथली कट रहा है। आ रहे ना मुँह में पानी, तो एक बार बनाना बनता है और एक लाइक शेयर सब्सक्राइब तो बिल्कुल बनता है। और क्या-क्या देखना चाहते हैं आप मेरे चैनल पे, आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और मैं व्लॉग्स भी करती हूँ और कहाँ कहाँ का व्लॉग करूँ ये भी तो ज़रूर बताइएगा। आपका सजेशन का मुझे बहुत बेसब्री से इंतज़ार रहता है। भाई आप बताएंगे तो तभी तो करेंगे, आप और हम अलग थोड़ी हैं। देखिए इसको अच्छे से काट लिया मैंने, अब मैं इसको पीस निकाल के दिखाती हूँ आपको। इतना मस्त लगता है, एकदम स्मूदी टेस्टी टेस्टी। आपको पता है आंध्रा साइड में इसको स्वीट डाले बगैर पका के इसको पनीर जैसे भी यूज़ किया जाता है सब्जियों में, मसाला के साथ ये भी सब्जी बहुत ही टेस्ट लगता है। देखिए कितना मस्त पीस आया है। इतने महंगे महंगे स्वीट्स खरीदने से अच्छा तो यही है ना जी, हेल्थ भी और अच्छा टेस्ट भी। अगर मिलता हो तो ज़रूर बनाइएगा, नहीं, नहीं तो इसका ऑप्शन में दूसरा जो पैकेट का बोल रही हूँ ना, मैं पक्का बना के आपको दिखाऊंगी है एक बार। देखिए रियल रियल ही होता है ना जी, रियल दूध का है वो, और वो पैकेट का होगा, पैकेट का पाउडर है, दूध में मिक्स करके उसको बनाना, उससे भी टेस्ट अच्छा ही लगता है। ज़रूर बताऊँगी, देखिए क्या लग रहा है। यही एक पीस अगर आप लोग बाहर लेंगे ना तो कम से कम ये साठ सत्तर रुपये का होगा। इसी को छोटे छोटे पीसेस करके देते हैं मुंबई में, ऐसे रात को खाना वाना खाने के बाद है ना लोग टहलते हैं ना, तो उस समय खरीद के ज़रूर खाते हैं। देखिए कितना मस्त लग रहा है ना। तो ज़रूर आपको अगर ऐसा दूध मिलता है आप लोग बनाइए और मुझे कमेंट्स कीजिए कैसा बना आप लोग से भी। चलिए सजा लेते हैं इसको प्लेट में। देखिए प्लेट में मैंने इसको इतने बड़े बड़े पीसेस हैं, इसको थोड़ा मैंने बीच में से काट लिया है जी। लीजिए एक पीस उठा लीजिए, आप ही लोग के लिए तो है। देखिए इसको थोड़ा सा गार्निश करते हैं हम लोग, कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं। इसको थोड़ा सा पिस्ता से मैं गार्निश कर ले रही। अगर आपके पास पिस्ता नहीं है आप काजू डाल ले, किशमिश डाल ले, ऐसे ही खाए बहुत अच्छा लगता है। एक बार खाना स्टार्ट करेंगे तो रुकेगा ही नहीं आपका हाथ कि भाई कितना मस्त लग रहा है करके। तो घर में पिस्ते थे तो मैं बोली दिखने में भी सुंदर लग रहे हैं ना, तो लगा डाल दिया मैंने। तो कितना सुंदर दिख रहा है ना, वाइट के ऊपर ग्रीन ग्रीन। <laughs> ड्राई फ्रूट्स बहुत अच्छा लगता है। बहुत सारे जन इसको इडली के सांचे में बनाते हैं, फिर उसके बाद तवे में सेकते हैं थोड़ा सा काली मिर्च की पाउडर के साथ। मैंने तो बहुत सारे जन को जायफल घिस के डालते हो, बस अपनी मर्ज़ी है जी। थोड़ा हल्का सा मीठा हल्का सा तीखा फ्लेवर आता है उससे। अगर आपको देखना है तो मैं पक्का बताऊंगी आप लोग को। कमेंट्स तो कीजिए, बड़े कंजूस हो गए हो जी, देख लेते हो एक लाइक भी नहीं करते हो, है ना। एक कमेंट्स भी तो आप हमको आगे बढ़ाओगे तो तभी तो फिर मैं आपको अच्छे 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 डिशेस ला के दिखाऊंगी, है ना। Thanks for watching.